देश में सियासी उठापटक का दौर लगातार जारी है और कांग्रेस में अंदरूनी खींचतान भी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। सरकार बनने के बाद जहां एक और राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद छोड़ दिया, वहीं मध्य प्रदेश में भी अध्यक्ष पद को लेकर खींचतान लगातार चल रही है। ऐसे में अब सोनिया गांधी ने तय किया है कि पार्टी के बुजुर्गों को फिर से आगे किया जाए। राहुल प्रियंका का युवा वाला फॉर्मूला फेल होते दिख रहा है। बुजुर्ग नेताओं के पंद्रह साल का कामकाज देखना चाहती है। मध्य प्रदेश, हरियाणा, महाराष्ट्र और पंजाब के पुराने दिग्गजों की लिस्ट और जमीनी रिपोर्ट मंगवाई है। इन दिनों राहुल गांधी भी पार्टी की बैठकों से नदारद हैं और पूरा काम सोनिया ने संभाल लिया है। मध्य प्रदेश और पंजाब में हुई खींचतान से सोनिया बहुत ज्यादा गुस्सा है। पुराने फॉर्मूले पर काम करना चाहती हैं। नई टीम बनाने की जिम्मेदारी अहमद पटेल को सौंपी गई है। मध्य प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए भी चौंकाने वाला नाम सामने आ सकता है। महाराष्ट्र में हुई गुटबाजी के बाद बड़े नेताओं का पार्टी छोड़ना सोनिया को रास नहीं आ रहा है। यहाँ मिलिंद देवड़ा की जगह एकनाथ गायकवाड़ को काम सौंपा गया है। पंजाब की जिम्मेदारी सुनील जाखड़ को दोबारा दी जा सकती है। इसकी वजह उनके पिता बलराम जाखड़ का तजुर्बा है। सोनिया के दोबारा एक्शन में आने के बाद माहौल बदल गया है। जो जवान नेता खुद को औरों से अच्छा बता रहे थे, उन्हें तलब किया जाएगा। पिछले एक दशक में पार्टी के कमजोर पड़ने की सफाई उन्हें ही देना है। सोनिया की इस नई मुहिम के बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया और सचिन पायलट को तगड़ा झटका लग सकता है। राजस्थान में अशोक गहलोत को सी एम बनाने का फैसला भी सोनिया गांधी का ही था। अब ये देखना होगा कि सोनिया का ये एक्शन पार्टी के लिए कितने फायदे लेकर आता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.